गुड इवनिंग। रियल एनालिसिस के नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग continuity की एक थ्योरम प्रूफ करनी है, लेकिन थ्योरम पर कुछ बेसिक नॉलेज हमें पहले से होनी चाहिए। मैं इस रियल एनालिसिस की सीरीज़ को टोपोलॉजी ऑफ रियल लाइन से नहीं पढ़ा पाया हूँ, तो वो चैप्टर नेक्स्ट टाइम कवर होगा। अभी एक फंडामेंटल कंसेप्ट हम लोग सीखते हैं, इसकी ज़रूरत हमें पड़ेगी continuity की थ्योरम प्रूफ करने में। प्लीज़ इसे सीखिए, ये बहुत ही एलिमेंट्री कंसेप्ट है। Axiom of completeness. Real numbers की जो हमारी समझ है, जैसी समझ हमारी आज है अधिकतर लोगों की रियल नंबर्स के बारे में, रियल लाइन, क्या रियल लाइन में कहीं कोई गैप है, या रियल लाइन को हम कितना खींच सकते हैं, स्ट्रेस कर सकते हैं। मैं आपको एक बेसिक छोटी सी बात समझाता हूँ। सपोज मेरे पास ये रबड़ का रबड़ बैंड होता है, रबड़ बैंड का इतना सा पीस है, आपके पास ये ए बी एक छोटा सा पीस है। फिजिक्स के किसी फिजिसिस्ट से पूछें कि इसमें कितने मॉलिक्यूल हैं, तो ठीक है, मान लीजिए जांचने के बाद वो बता सकें कि भाई मॉलिक्यूल्स की संख्या ये है। अब हमने रबड़ बैंड को खींचा, इतना लंबा ले गए, ये वही लाइन है। रबड़ बैंड को खींचने के बाद क्या इसमें मॉलिक्यूल्स की संख्या बढ़ेगी या घटेगी या वही रहेगी? हर कोई कहेगा वही रहेगी, लेकिन हमने तो लंबाई बढ़ा दी ना, तो आप कहेंगे कि जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके बीच गैप बढ़ गया होगा। आप रबड़ बैंड को खींचेंगे तो गैप आपको नज़र भी आता होगा कि गैप बढ़ रहा है और मॉलिक्यूल दूर दूर हो रहे हैं। क्या ऐसा हम स्ट्रेट लाइन के लिए भी सोच सकते हैं? तो इसका जवाब है नहीं। थोड़ा हैरानी वाला है। स्ट्रेट लाइन का कोई भी आप पीस ले लीजिए और उसे कितना भी ज़्यादा स्ट्रेस कर लीजिए, रियल नंबर्स के बीच आपको गैप नहीं मिलेगा कभी। तो इसका मतलब है कि जो हमारे ये रबड़ बैंड था यहाँ पर सीधा, या हम लोग लाइन ड्रॉ करते हैं, वो लाइन का सिंबल है, एक्चुअल में वो लाइन नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि हम लोग लाइन खींचेंगे तो कॉपी या पेन पर कोई भी भौतिक वस्तु होनी चाहिए। भौतिक वस्तु का अध्ययन भौतिक विज्ञान वाले लोग करें तो ठीक है, गणित में आप समझ रहे हैं रियल नंबर्स प्योरली एक मानसिक तौर पर आप सोचिए, आपने सोच रखा है ऐसा है, उन्हें भौतिक वस्तुओं में ढूंढना जस्टिफाइड नहीं है। रियल लाइन आप खुद सोचिए कितनी ही लंबी, इस रियल लाइन को आप पूरा इधर ए को माइनस इन्फिनिटी और बी को प्लस इन्फिनिटी तक ले जाइए, उसके बावजूद इसमें कहीं कोई गैप नहीं मिलेगा। इसका मतलब है इसमें जितने पॉइंट्स हैं उतने ही पॉइंट एक माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक लाइन पे भी मिलेंगे। इसे हम काउंटेबिलिटी कहते हैं। किसी अभी सिलेबस पूरा होने के बाद आ, मेरे पास समय मिलेगा, मैं काउंटेबिलिटी पे अलग से लेक्चर बनाऊंगा। कोई भी दो रियल लाइन के पीस ले लीजिए, उनमें उनकी काउंटेबिलिटी सेम होगी, मतलब उनमें नंबर ऑफ पॉइंट सेम होंगे। वो मॉलिक्यूल्स की तरह फिजिक्स की तरह नहीं होगा कि इसमें कम मॉलिक्यूल हैं और इसमें ज़्यादा हैं या वही है तो फिर गैप है, ऐसा रियल लाइन के साथ नहीं होता है। अब ये तो मैंने कह तो दिया, लेकिन मैथमेटिक्स में हर चीज़ हमें साबित करनी पड़ती है। हम लोग जब रियल नंबर्स के बारे में पढ़ते हैं तो प्लीज़ ध्यान दीजिएगा, मनुष्य ने जो सबसे पहले शुरुआत की होगी वो नेचुरल नंबर से की होगी। उसने गिना होगा कि मेरे पास खाने के लिए एक टाइम का है, दो टाइम का खाने का हो जाएगा, कोई जानवर मारा होगा, उसे वो जो भी गिनता होगा वो नम, नेचुरल नंबर रहता होगा। नेचुरल नंबर से इंटीजर्स के सेट तक आने में बहुत लंबा वक्त लगा है। ये अधिकतर वर्ड जर्मन हैं, इस वजह से सिंबल भी वहीं के हैं। जैसे इंटीजर्स को हम लोग जर्मन लैंग्वेज में जाहलेन कहते थे, इस वजह से सिंबल जेड पड़ा है, ये नेचुरल नंबर है। अब आप ये देखिए कि इंटीजर से इंटीजर में नेगेटिव नेचुरल नंबर भी है, negative natural number minus one, minus two, minus three. ये चीज़ें समझने में ही बहुत लंबा समय लगा है। उसके बाद नेचुरल नंबर से जब आप आते हैं तो आगे फ्रैक्शंस पर आते हैं, फ्रैक्शन से आप रेशनल नंबर्स पर आते हैं, इरेशनल्स पर हैं और अब रियल नंबर्स पर हैं। रियल से कॉम्प्लेक्स नंबर, ये एक अलग से चैप्टर है कि हम एन से सी तक कैसे पहुँचे। कभी कॉम्प्लेक्स नंबर का लेक्चर होगा, मैं शुरू से आपको ये हिस्ट्री समझाऊंगा कि एन से लेकर सी तक की यात्रा कैसे हुई। अभी मैं इन दोनों को लेके चल रहा हूं।
इन दोनों में ऐसा कोई डिफरेंस बताना है जो किसी एक में हो दूसरे में ना हो। बचपन से हम लोग रियल नंबर्स और रेशनल नंबर्स के बारे में पढ़ते आ रहे हैं। हम लोगों ने अलजेब्रा पढ़ी है तो उसमें फील्ड के बारे में पढ़ा है। फील्ड में जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, सपोज एक फील्ड ले लेते हैं हम लोग, R addition ordinary multiplication, Q addition multiplication, जो भी प्रॉपर्टीज ये सेटिस्फाइड करता है वही ये भी कर रहे हैं। अब जब सारी प्रॉपर्टीज सेटिस्फाइड हो रही हैं दोनों के द्वारा, फील्ड होने का मतलब प्लीज ध्यान से समझिए, फील्ड का मतलब है हम लोग जो सामान्य अलजेब्रा में कैलकुलेशंस करते हैं, addition, subtraction, multiplication, even division भी जीरो छोड़ के, अगर आप कहीं कर सकते हैं तो वो फील्ड है। एसोसिएटिविटी हो रही होगी, उसे फील्ड कहेंगे। तो आप लोग देखिए फील्ड की प्रॉपर्टीज तो दोनों सेटिस्फाई करते हैं। मतलब हमें एक ऐसी प्रॉपर्टी चाहिए जो आर सेटिस्फाई करे और क्यू ना करे, तो आप मानेंगे ना कि फिर दोनों में कुछ डिफरेंस हो गया। आज का जो हमारा हेडिंग है वो ये सेटिस्फाई करेगा। मैंने केवल इतना बताना है ताकि ये continuity की थ्योरम्स मैं प्रूफ कर सकूं। हमें ये बताना है कि आर का जो रियल नंबर्स का सेट है वो कंप्लीट है, उसमें कहीं कोई होल नहीं है, कहीं कोई गैप नहीं है। लेकिन जो रेशनल्स का सेट है उसमें गैप है। जब ये बात आप बता दें, मैं साबित नहीं करूंगा अभी, मैं बार बार कह रहा हूं, ये रियल लाइन की जो शुरुआती स्टडी होती है पहला चैप्टर वहाँ है, और दुर्भाग्य से सिलेबस हमारा बहुत आगे चल रहा है। तो अभी मैं जब से लॉकडाउन की वजह से ऑनलाइन शुरू हुआ है तो मुझे पहले सिलेबस पूरा करना है, आप मेरी परेशानी समझिएगा, इसीलिए मैं प्रूफ करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगाऊंगा। रियल लाइन पर अगर आप कोई सेट लें और आप ये माने कि अपर बाउंडेड है, कैसा है, अपर बाउंड मिल रहा है इसका, तो फिर अपर बाउंड होगा तो अपर बाउंड आप समझते होंगे, कोई मेरे पास सेट है A and M is its upper bound, इसका मतलब है x less than equal to m for every x belongs to A.
ए का हर एलिमेंट जो होगा एम के बराबर या उससे कम होगा। अगर एम अपर बाउंड है, मान लेते हैं एम यहाँ पर है, तो एम के राइट हैंड साइड में जितने भी हैं वो भी सब अपर बाउंड होंगे। तो अगर किसी सेट का आपको अपर बाउंड मिला, अगर या तो ऐसा हो सकता है मिले ही ना, लेकिन अगर मिल गया तो फिर उससे आगे के, आगे मतलब राइट हैंड साइड के जितने नंबर होंगे वो भी तो अपर बाउंड ही होंगे। तो किसी सेट का या तो वो अपर बाउंड मिलेगा ही नहीं, मिल गया तो फिर infinite basically uncountable upper bound मिलेंगे। ठीक, आगे को कितने सारे अपर बाउंड होंगे ये तो बड़ा मुश्किल है बताना, लेकिन हम ये जानना चाह रहे हैं क्या इनमें सबसे छोटा अपर बाउंड संभव है? लीस्ट अपर बाउंड, उसी को हम लोग सुप्रीमम बोलते हैं। तो लीस्ट अपर बाउंड को ही क्या बोलते हैं? और सुप्रीमम ऑफ ए। इसका मतलब है ये सबसे अपर बाउंड्स में सबसे छोटा है। तो अगर कोई नंबर लीस्ट अपर बाउंड है तो सपोज अगर एस को मान लेते हैं, let S be supremum A, तो प्लीज ध्यान दीजिए S may not be an element of A, may not be an element of A. जैसे ए आपके पास सेट है ओपन इंटरवल 0 से 2 और आपने कह दिया सुप्रीमम ए, तो ये क्या आएगा? 2। क्या 2 एलिमेंट है इसका? नहीं है। तो सुप्रीमम का सेट को बिलोंग करना जरूरी नहीं है। अगर वो सुप्रीमम सेट को बिलोंग कर गया तो आप उसे मैक्सिमम बोलेंगे। मैं दोबारा बोल रहा हूं, अगर सुप्रीमम सेट को बिलोंग करता है तो फिर आप उसे मैक्सिमम भी कहते हैं। तो मैक्सिमम जो होता है वो सेट को बिलोंग करता है, सुप्रीमम जो है सेट को बिलोंग कर भी सकता है, नहीं भी कर सकता। अगर एक क्लोज इंटरवल होता तो इसका सुप्रीमम वहां भी 2 ही आता और उस समय क्लोज इंटरवल में ये 2 ए को बिलोंग करता। तो आपके पास, अ, सुप्रीमम एक। दूसरी बात, एक्स अगर एस सुप्रीमम है तो x less than equal to S for every x belongs to A. अगर ये सुप्रीमम है तो हर एलिमेंट ऐसा होगा। तीसरी डेफिनेशन मैं जल्दी में आ रहा हूं, for every epsilon greater than 0 there exist some y belongs to A such that Y is greater than S minus epsilon and less than S. आप लोग ध्यान दीजिए क्या कहा जा रहा है। अगर ये सुप्रीमम है तो इसमें से कोई भी जरा सा भी आप कम नहीं कर सकते। अगर आपने इसमें से थोड़ा सा भी कम करने की कोशिश की तो ए का एक एलिमेंट उससे बड़ा हो जाएगा। अगर आप एक बात बताइए, अगर ऐसा होगा तो क्या फिर ये सुप्रीमम रहेगा? प्लीज ध्यान दीजिए, आपको सुप्रीमम में से कुछ भी सब्ट्रैक्ट करने की अनुमति नहीं है। आप उसमें से कोई भी एप्सिलॉन कितना ही छोटा ले लीजिए, कम नहीं कर सकते, वरना यह स्थिति हो जाएगी। इसीलिए तो ये लीस्ट अपर बाउंड है। तो ये आप समझ रहे होंगे कि हमेशा अगर अपर बाउंडेड सेट है तो आपको ऐसा मिलेगा। उम्मीद है थोड़ा सा बेसिक लेवल पे आपको समझ में आया होगा। मैं माफ़ी चाहता हूँ, नेक्स्ट टाइम आपको, आ, टोपोलॉजी ऑफ रियल लाइंस में इसका प्रूफ भी करा पाऊँगा। ये जो प्रॉपर्टी मैंने बताई है, ये प्रॉपर्टी रेशनल में नहीं है। Q does not satisfy Axiom of Completeness. अच्छा, जो मैं, आ, ये आ, प्रूफ करने जा रहा हूँ उसका टाइटल देखिए कितना शानदार, एक्सियम्स। पहले आपने ये लिख दिया, आ, थ्योरम नहीं बोला हमने, कोई लॉ नहीं बोला, एक्सियम बोल दिया है। ये जो चीज़ों पे हम काम कर रहे हैं अभी, समझ रहे हैं आप लोग, ये पता है 1800 से 1870, 1870 तक, आ, क्रॉसी, डिरिक्ले, आ, एबेल, वीरस्ट्रास, रीमान, उन लोगों ने एक आम आदमी की समझ से आगे बढ़ने की कोशिश की और 1870 के आसपास ये प्रॉपर्टी आप दुनिया के सामने ला पाए। यहाँ पर आपको कंप्रोमाइज करना पड़ रहा है। एक्सियम का मतलब है जिसको साबित करने की जरूरत नहीं है, जिसको माना जा रहा है कि ये प्रूफ के बराबर ही है। एक्सियम को साबित करने की जरूरत नहीं है, साबित थ्योरम की जाती है, कोई प्रूफ दिया जाता है। तो ये कंप्लीटनेस एक्सियम क्यू पे लागू नहीं होता है। कैसे नहीं होता है आप लोगों ने पढ़ा होगा। आ, मेरे पास एक सेट है कोई, और सपोज मैं रेशनल सेट लेता हूँ और जिनका स्क्वायर 2 से कम है, बेसिकली आप समझ रहे हैं ये वैसे रेशनल नंबर है जिनका स्क्वायर टू से छोटा है या it's less than root two. Root two जानबूझ के लिया गया है क्योंकि रेशनल का सेट है और वो आप एक इरेशनल की बाउंड्री बना रहे हैं अपर। तो जाहिर सी बात है ये अपर बाउंडेड तो है। रियल में आपने अपर बाउंडेड बोला था तो उसका सुप्रीमम जरूर मिलेगा, वही तो कंप्लीटनेस है। मतलब रियल लाइन कंप्लीट है, उसमें कोई होल नहीं है, सरल शब्दों में यह बात है। यहां आपको, आपको ये प्रूफ आपने पढ़ा भी हो सकता है, नहीं तो हम नेक्स्ट टाइम इसे प्रूफ करेंगे। इसमें कोई भी रेशनल नंबर ऐसा नहीं मिलेगा जो इसका सुप्रीमम हो सके, रेशनल नहीं मिलेगा, रियल में मिलेगा, रेशनल में नहीं मिलेगा। आप समझ रहे होंगे ये एक पहली एक ऐसी प्रॉपर्टी मिल गई मैथमेटिशियंस को जिसने क्यू और आर को अलग-अलग कर दिया। एक ऐसी प्रॉपर्टी जो आर सेटिस्फाई कर रहा है, क्यू सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो Axiom of Completeness का जो रोल है वो अपने आप में इसलिए शानदार है क्योंकि इसने पहली बार मैथमेटिक्स कम्युनिटी को ये समझाया कि क्यों क्यू आर से अलग है। उससे पहले जो प्रॉपर्टी क्यू सेटिस्फाई करता था वो आर भी सेटिस्फाई कर लेता था, तो फिर आप अंतर कैसे करोगे दोनों में? तो ये प्रॉपर्टी मुझे उम्मीद है आपको समझ में आई होगी। अब हम इसका कॉन्सिक्वेंस पढ़ते हैं, इसके आधार पर एक प्रॉपर्टी आगे देखते हैं। अब आप इस, अ, Axiom of Completeness का जो कॉन्सिक्वेंस है उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इसे बोलते हैं हम लोग Nested Interval Property. नेस्ट घोंसले की तरह है। आप इसे देखिए, मेरे पास एक इंटरवल है, सपोज ये यहाँ से यहाँ तक क्लोज इंटरवल है, इसे मैं I one नाम दे देता हूँ। और सपोज ये क्या है, close interval A one B one. अब इसके अंदर एक दूसरा इंटरवल ले लीजिए, क्लोज इंटरवल ही लेना है, ये सारे क्लोज इंटरवल लेने हैं। इसे हम आई टू बोल रहे हैं। तो आई टू क्या हो गया, ए टू बी टू, ये ले लिया। तो यहाँ पर आपके पास ए वन था, यहाँ ए टू था, यहाँ बी वन था, यहाँ बी टू। तीसरा इसके अंदर लीजिए, सपोज ये ए थ्री और ये B three and so on. आप इस तरह से ये नेस्टेड हो रहा है, जो घोंसले की तरह है कि आई, I one के अंदर आई टू। तो देखिए हमने क्या लिखा हुआ है, I one contains, I one is a superset of I two, या I two is contained in I one. I two किसको कंटेन कर रहा है, I three को, एंड सो ऑन। ये इनफाइनाइटली आप ऐसा कर सकते हैं। आगे कहाँ तक करेंगे कोई पता नहीं, करते जाइए।
ठीक है, हमने ऐसा कर दिया। तो फिर जब उन सब का इंटरसेक्शन करेंगे, I N, N from one to infinity, इन सब का इंटरसेक्शन करेंगे तो वो फाई नहीं आएगा, नॉन एम्प्टी आएगा। ये Nested Interval Property है, दिखने में बहुत आसान लगती है, आ, इसकी जो इम्पोर्टेंस है बहुत ज़्यादा है। हम कई जगह इसका यूज़ करेंगे। आप इसको किसी भी बुक में आप, अ, देख सकते हैं रियल एनालिसिस की आसानी से प्रूफ, या फिर मैं बार-बार कह रहा हूँ आपको, जब मैं रियल शुरू से नेक्स्ट टाइम लेक्चर स्टार्ट करूँगा तो मैं सारी चीज़ों को प्रूफ करते हुए चलूँगा। अभी मैं बार-बार इस बात को हाईलाइट कर रहा हूँ, फोकस सारा बीएससी के स्टूडेंट्स पर है, तो वहाँ continuity पढ़ानी है। आप इसे ऐसे समझ लीजिएगा, एक आपके पास सेट है, सपोज ये ए है और ये सेट इनका है, A one, A two, A three and so on. इनका सेट ले लीजिए आप, ये बढ़ते जाएँगे, इसमें बी नहीं लिए हैं, केवल ए। तो आप मानेंगे कि ये सब अपर बाउंडेड है इनके द्वारा, ये सब अपर बाउंड हैं। ऐसे ही अगर आप इनका सेट लें तो वो लोअर बाउंडेड आएँगे। तो आप जब इंटरसेक्शन करेंगे तो ये इंटरवल जहां लास्ट में कन्वर्ज करेगा वो पॉइंट आएगा। ये प्रॉपर्टी केवल क्लोज इंटरवल पे लगेगी, ओपन इंटरवल के साथ कंक्लूजन फॉल्स हो सकता है। हम लोग, अ, नेक्स्ट टाइम जब पढ़ेंगे तो कॉम्पैक्टनेस पढ़ेंगे, तब आपको बेहतर तरीके से बात समझ में आएगी। अभी मैं जो कहना चाह रहा हूँ, अगर ऐसा Nested Interval बन रहा है तो बस इतना समझना है कि ये इंटरवल का इंटरसेक्शन नॉन एम्प्टी है, हमारा काम इतने से चल जाएगा। अगर आपको ये समझ में आया है तो मैं अब continuity की नेक्स्ट थ्योरम स्टार्ट करता हूँ। अब आप इस थ्योरम को देखिए। If f is continuous on closed interval AB, then for every epsilon greater than 0, आप कोई भी एप्सिलॉन लीजिए, कितना ही छोटा बड़ा, बस पॉजिटिव होना चाहिए। The interval closed interval AB can be divided into a finite number of intervals. Finite पे ध्यान दीजिएगा, finite number of intervals such that f x1 minus f x2 mod less than epsilon for any two points x1 x2 in the same subinterval. हम क्या करने जा रहे हैं, एक इंटरवल को बहुत सारे छोटे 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 सब इंटरवल में बांटने जा रहे हैं। अच्छा, बांट दिया, फिर क्या होगा, वो जो छोटा सा सब इंटरवल है उसमें कोई भी दो पॉइंट लीजिए आप, उनके फंक्शनल वैल्यूज का जो डिफरेंस है एफ एक्स वन और एफ एक्स टू का जो डिफरेंस है वो किसी भी एप्सिलॉन से छोटा हो सकता है। आप एप्सिलॉन तय करिए, हम उस हिसाब से इंटरवल छोटे-छोटे बनाना शुरू कर देंगे।
इसका ये मतलब है, इसको चैलेंज रिस्पॉन्स सिस्टम बोलते हैं। एप्साइला आप दीजिए, मतलब आप चैलेंज करिए, हम आपको इंटरवल को बांट के ये दिखा देंगे तो हम रिस्पॉन्स करेंगे। चैलेंज रिस्पॉन्स सिस्टम सीक्वेंस की कन्वर्जेंस में भी प्रूफ हम दिखाते हैं, एप्साइला डेल्टा डेफिनेशन में भी और यहाँ पर भी। चैलेंज का मतलब आप चैलेंज करिए, आप कोई भी एप्साइला दीजिए छोटा सा, उस एप्साइला को देखते हुए हम ए बी को छोटे हिस्सों में बांटना शुरू करेंगे। कैसे बांटना शुरू करेंगे कि इनका जो डिफरेंस है वो किसी भी एप्साइला से कम होगा। अनफॉर्चुनेटली इस थ्योरम के लिए हमारे पास डायरेक्ट प्रूफ नहीं है। ये डायरेक्ट प्रूफ क्या होता है? डायरेक्ट प्रूफ का मतलब जहां आप थ्योरम लेते हैं और प्रूफ करते हैं। जब आपके पास डायरेक्ट प्रूफ नहीं होता तो आप इनडायरेक्ट प्रूफ की ओर जाते हैं। इनडायरेक्ट प्रूफ को हम लोग मेथड ऑफ कंट्राडिक्शन भी कहते हैं। मतलब हम ये दिखा रहे हैं कि ऐसा ना होने पे continuity पे क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। मतलब आप बांट दीजिए छोटे छोटे सब इंटरवल में, और अगर आप उसके बाद ये प्रॉपर्टी सेटिस्फाई नहीं होती तो आपकी continuity पर जो पहला स्टेटमेंट का शुरुआती पोर्शन है उसी पे डाउट हो जाएगा। लेकिन इस पे डाउट नहीं करना है, ये तो सही है। तो फिर ऐसा होना मजबूरी है, हम इस बात को साबित करेंगे। फॉर्मल प्रूफ लिखने से पहले थोड़ा सा रफ वर्क, तो अभी आप समझिए, इस नेक्स्ट पेज में मैं इसे पूरी लैंग्वेज के साथ लिखाऊंगा। अभी मैं रफ वर्क आपको समझा रहा हूं, आप पहले इसे समझिए। मेरे पास ये इंटरवल है ए बी और इसमें फंक्शन आप कह रहे हैं कंटिन्यूअस है और हम इसको इस हिस्से में डिवाइड कर सकते हैं कि ऐसा हो। सपोज ऐसा नहीं हो रहा है, मतलब मान लीजिए कि थ्योरम फॉल्स है। अब भाई अगर थ्योरम इसमें फेल है तो हम इसको दो हिस्सों में बांट देते हैं ए बी को। इसको हम दो हिस्सों में बांटेंगे और इसका मिड पॉइंट ले लेते हैं C, C A plus B by two होगा। तो मेरे पास दो सब इंटरवल हो गए, ए कॉमा सी और दूसरा सी कॉमा बी। अगर थ्योरम मैं कह रहा हूं कि इस इंटरवल में ट्रू नहीं है तो इसका मतलब या तो इसमें ट्रू नहीं है या इसमें ट्रू नहीं है, दोनों में ट्रू नहीं है। कम से कम एक तो है ऐसा जिसमें फॉल्स है स्टेटमेंट। ये बात समझ रहे होंगे आप लोग। तो इनमें से किसी एक को मैं I one नाम दे रहा हूँ, ध्यान दीजिए, इनमें से किसी एक का नाम क्या कर रहा हूँ, I one, और उसे नया नाम दे देता हूँ। क्या नाम दे देता हूँ, ए वन बी वन। तो अब थ्योरम जहाँ आपने कहा था कि यहाँ पर सही नहीं है तो थ्योरम इसमें भी सही नहीं होगी, मतलब जिसमें सही नहीं है उसे I one नाम दिया है। अब फिर वही सोचिए, ये ए वन ये बी वन, मिड पॉइंट ले लीजिए, आप उसे नाम दे दीजिए सी वन। तो theorem A one comma C one या C one comma B one, कम से कम एक ऐसा इंटरवल होगा जिसमें सही नहीं होगी, या तो दोनों में ही फॉल्स होगी, ऐसा भी हो सकता है। एटलीस्ट एक तो है ही। तो मैंने इनमें से जो जिसमें थ्योरम फॉल्स मान रहा हूँ उसे क्या नाम दे दे रहा हूँ, आई टू, और नया नाम क्या रख दूँ उसका, ए टू बी टू। ये ए टू बी टू इनमें से कोई एक है। तो आप लोग गौर करिए, बेसिकली मैं ये नहीं कर रहा हूँ आई और which contains I one which contains I two and so on. मैंने अभी आपको Nested Interval Property पढ़ाई थी, क्या ये ऐसा नहीं होने जा रहा है? आपको ये समझ में अगर आ गया है तो आपको ये भी आ गया होगा कि अगर ऐसा है तो फिर इनका जो इंटरसेक्शन होगा n equal to one to infinity, ये फाई नहीं होगा। ठीक, हाँ, उसमें एक चीज़ और बतानी थी, नॉन एम्प्टी है, मतलब इसमें कुछ ना कुछ आएगा। दूसरी बात यह है कि इसमें एक ही एलिमेंट आएगा, सिंगलटन आएगा। कितना? एक से ज़्यादा एलिमेंट नहीं आ सकते इसमें, केवल सिंगलटन आएगा। मान लेते हैं उसे हम क्या मान लें, अल्फा, तो वो सिंगलटन एलिमेंट है। बेसिकली अगर आप यहाँ पर समझ रहे हैं तो ये जो सीक्वेंस है ये जहाँ कन्वर्स करेगा A one, A two, A three, A four, और इधर को भी कन्वर्स करते रहे, वो एक ही पॉइंट आएगा, वही ये पॉइंट है। अल्फा जो पॉइंट आपका आया, ये फाइनली जो आपने सबसे पहला लिया था ए बी, इसी के बीच में ही कहीं होगा ना ये अल्फा। अब हम continuity की डेफिनेशन यहाँ पर लगा के एक कंट्राडिक्शन लाते हैं। कंट्राडिक्शन लाएँगे तो आप कहेंगे कि इनिशियल एज्यूम्पशन वॉज रॉन्ग, तो इनिशियल एज्यूम्पशन आपने माना था कि थ्योरम पूरे इंटरवल में फॉल्स है, तो इसका मतलब पूरे में सही है और ऐसा होगा। जब कुछ पॉइंट्स हो सकता है लूज हो रहे हों, आ, जब हम लिखते हुए चलेंगे तो आपको समझ में आएगा। मेरा उद्देश्य ये समझाना था Nested Interval Property क्या होती है और उसके एप्लीकेशन से कितने अच्छे तरीके से थ्योरम प्रूफ हो सकती है।
इसे ध्यान से समझिए थ्योरम का स्टेटमेंट, मैं नेक्स्ट पेज में इसका प्रूफ आपको लिखते हुए अब आपको बताता हूँ। Let us assume that the theorem be false. Now we divide I equal to close interval AB into two equal halves AC and CB, where C क्या होगा A plus B by two. आप समझ रहे होंगे, ये A, ये B, ये C मिड पॉइंट है, A plus B by two. अगर थ्योरम इंटरवल ए बी में फॉल्स है तो इसका मतलब theorem is false in AC और सी बी और बोथ। भाई अगर पूरे इंटरवल में फॉल्स है तो या तो ए सी में फॉल्स होगी या दो इसमें या दोनों में। हम किसी एक को ले लेते हैं, let let us take one of such interval as I one मान लेते हैं उसे और उसको हम नया नाम दे देते हैं अब A one comma B one, where theorem is false, where theorem is false. मैंने उसे I one नाम दे दिया है। अब दोबारा वही काम करिए, I one को दो हिस्सों में बांटते हैं। अच्छा हाँ, लेंथ ऑफ I one कितनी हो जाएगी, लेंथ ऑफ I one जो होगी लेंथ ऑफ आई का आधा हो जाएगा, मिड पॉइंट था ये। I one आपने इनमें से या तो इसे ए सी को या सी बी को लिया ना, तो आई की लेंथ हो जाएगी B minus A upon two, इसकी लेंथ इतनी होगी। अब Again we divide I1 as A1 comma C1 और C1 comma B1। ये C1 क्या होगा? A1 plus B1 upon 2, उनका मिड पॉइंट। ठीक है, वही सोचते रहिए, यहाँ ए वन बी वन और ए सी वन। थ्योरम अगर आपने कहा I one में सही नहीं है तो फिर बात वही आएगी कि या तो इसमें सही नहीं है थ्योरम फॉल्स है, या इसमें फॉल्स है। एटलीस्ट किसी एक में तो फॉल्स है, उसे हम आई टू नाम दे देते हैं। Suppose we rename one of them as I two, तो आई टू को क्या नाम दे दें? A two B two, where theorem is false. ठीक है, तो लेंथ ऑफ आई टू क्या आ जाएगा? ये I one का आधा किया था आपने, तो लेंथ ऑफ I one का आधा, लेंथ ऑफ I one अभी आपने किया था ये था, तो half of B minus A by two, तो ये हो जाएगा B minus A upon two square. अब आप पैटर्न समझिए, आई टू आ रहा है तो टू स्क्वायर है, मैं नेक्स्ट I three ले जाऊंगा तो टू क्यूब हो जाएगा। इन जनरल अगर मैं I N ले लूं, A N B N, where length of I N कितना हो जाएगा? B minus A upon two to the power N. ये हम हर बार वो इंटरवल ले रहे हैं जिसमें थ्योरम फॉल्स है। तो thus we get a nested sequence I1 contains, I2 contains, I3 contains and so on of closed intervals. With length of In equal to b minus a upon 2 to the power n.
तो फिर limit n tending to infinity length of I N क्या जाएगा, two to the power infinity, one से बड़े नंबर की पावर इन्फाइनाइट, इन्फाइनाइट और नीचे डिनोमिनेटर में इन्फाइनाइट तो जीरो। तो आप समझ रहे होंगे लेंथ श्रिंक हो रही है, सिकुड़ रही है, छोटा होते जा रहा है। So by nested interval property this I N n equal to one to infinity is not empty. और मैंने आपको कहा था कि ये सिंगल एलिमेंट ही आएगा इसमें, ये एम्प्टी नहीं है, ये बहुत बड़ी बात है ये समझना। और ये एक ही एलिमेंट आएगा। मैं मान लेता हूँ उसको कि जो I N है n equal to one to infinity, suppose alpha आया, also alpha belongs to close interval A B, alpha उसी का हिस्सा है, उसी के अंदर कहीं बीच में है। इतना समझ में आया होगा आपको। हाँ, since f is continuous on close interval A B, इसका मतलब तो फिर एफ अल्फा पर भी कंटिन्यूअस होगा, f is continuous at alpha also. So for every epsilon greater than 0 there exist a positive delta such that fx minus f alpha mod less than epsilon by 2 whenever x minus alpha mod less than delta. ये ठीक है। अब आप यहाँ पर देखिए जो x आपके पास है वो कहाँ होगा, open interval alpha minus delta से अल्फा प्लस डेल्टा। आप दोबारा बनाइए, ये ए था, ये बी था, कहीं यहाँ पर जब इधर वाला सीक्वेंस कन्वर्ज करता हुआ आया होगा तो सपोज यहाँ पर हमारे पास अल्फा है, तो अल्फा माइनस डेल्टा छोटा सा लिया मैंने, आ, alpha minus delta alpha plus delta. आप ये देखिए, since length of I N Since limit this is tending to zero, जो इंटरवल हैं आप पहले ए बी में ले रहे थे, फिर उससे छोटे इंटरवल छोटे करते करते आप कन्वर्स कहाँ पर कर रहे हैं, अल्फा पर कन्वर्जेंस हो रही है Nested Interval Property से। तो आप ये समझिए कि एक दौर के बाद ऐसा हो रहा होगा कि जो इंटरवल है वो उसके अंदर आने शुरू हो गए होंगे। ये सीक्वेंस की प्रॉपर्टी है। वैसे इंटरवल है, पहले बड़ा इंटरवल था, फिर छोटा इंटरवल, छोटा इंटरवल करते करते आप सोचिए अल्फा का जो नेबरहुड है उसके अंदर भी आ गए होंगे एक दौर के बाद इंटरवल, और आगे इनफाइनाइटली चलना है क्योंकि जो लिमिट लिखने का मतलब है एन टेंडिंग टू क्या होगा, इन्फिनिटी। एनालिसिस में कई बार जब n tending to infinity obvious है तो कई किताबों में नहीं लिखा होता, केवल लिमिट लिखा होता है। जब केवल लिमिट लिखा है तो आप समझ जाइए कि एन टेंडिंग टू इन्फिनिटी ही है। अगर कुछ और होगा तो लिमिट की वैल्यू भी लिखी होगी नीचे। मेरा मतलब है ये लिखना कई बार अननेसेसरी है क्योंकि कई किताबों में केवल इतना लिखा होता है लिमिट ऑफ this, तो आप समझ रहे होंगे कि ये इनफाइनाइट पर है। बेसिकली जो एनालिसिस पूरी स्टडी है वो बिहेवियर एट इन्फिनिटी स्टडी करना है बस। फाइनाइट में स्टडी करने के कोई अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट मिलने की उम्मीद है नहीं ज़्यादा। अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट्स हमेशा इनफाइनाइट के साथ है और यही इस पूरी ब्रांच की सबसे ज़्यादा खूबसूरती भी है कि जब इनफाइनाइट की तरफ जा रहे हैं तो क्या होगा। पूरी एनालिसिस इन्फिनिटी टेंडिंग टू वाले केसेस पर ही अनएक्सपेक्टेड रिजल्ट देती है, ये समझिएगा। तो इंटरवल नेस्टेड हैं, प्लीज आप ध्यान से समझिए, नेस्टेड है भाई, सबसे बड़ा ये है बाहर, उसके अंदर अंदर करते रहिए तो एक एम तो ऐसा मिलेगा जिसके बाद के इंटरवल इस नेबरहुड में होंगे। So we get some m, ये जो एम होगा ये नेचुरल नंबर होगा सच that जो I am होगा इंटरवल और उससे आगे के भी ये कहाँ बिलोंग करेंगे, या ये सबसेट कह लीजिए अल्फा माइनस डेल्टा से अल्फा प्लस डेल्टा, ये इसके अंदर आ जाएँगे। क्या ये समझ में आया? अच्छा, हम लोगों ने ये जो ऊपर लिया है इसे आप इक्वेशन 1 मान लीजिए। So if x one and x two belongs to I am, मैं इसी इंटरवल में अगर दोनों पॉइंट ले लूं तो जो इक्वेशन 1 हमने अभी ली है, ये जो इक्वेशन 1 है I am के लिए दोनों के लिए सेटिस्फाई होगी, ये तो पूरे इंटरवल के लिए है ना, और I am इसी के तो अंदर है, तो एक्स वन के लिए भी ये इनइक्वलिटी सही होगी, एक्स टू के लिए भी। Then from equation 1 We have fx1 minus f alpha mod less than epsilon by 2 and fx2 minus f alpha mod less than epsilon by 2. So fx1 minus fx2 mod, आप इसे लिख सकते हैं fx1 minus f alpha plus f alpha minus fx2 mod less than equal to mod of fx1 minus f alpha plus mod of f alpha minus fx2, तो less than epsilon by 2 plus epsilon by 2, और fx1 minus fx2 mod less than epsilon when x1 and x2 belong to same interval IM. क्या आपको इतना क्लियर हो गया? हमने तो शुरू में कहा था कि थ्योरम फॉल्स है, मतलब फॉल्स का मतलब ही यही था कि ये लाइन गलत आ रही है, और अब हम कह रहे हैं कि नहीं ये लाइन तो आ रही है। So this is the contradiction. So initial assumption was wrong, initial assumption was wrong. तो हमारा जो शुरुआत में था कि वो गलत है, तो फिर आपके पास फिर दोबारा वही स्टेटमेंट लिखना है, मैं उसे नहीं लिख रहा हूँ कि we if f is continuous in a close interval a b then for every epsilon, आप कोई भी एप्सिलॉन तय करिए, हम उसके according close interval a b को छोटे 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 सब इंटरवल में बांट देंगे, और फिर आप एक सब इंटरवल कोई भी ले लीजिए, उसमें कोई भी दो पॉइंट लीजिए f x x one x two, तो वहाँ पर एफ एक्स वन और एफ एक्स टू का डिफरेंस लेस देन एप्सिलॉन आएगा। ये प्रूफ था। हमने ये माना कि ऐसा नहीं आएगा, मान लो नहीं आएगा तो उसकी continuity पे डाउट है। क्यों? हेलो, हाँ, अगर ऐसा आपने मान लिया कि ऐसा नहीं आएगा, आपने माना, तो आपने Nested Interval का यूज़ किया है। आ, मुझे पूरी उम्मीद है लेक्चर लंबा जा रहा है, आ, कि आपको ये थ्योरम समझ में आई होगी। बीएससी के हमारी यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट ध्यान से सुने, आ, university exams point of view से ये एक अच्छी थ्योरम है जो नॉर्मली पूछी जाती है। कुछ भी टफ नहीं है, Nested Interval Property पे फोकस करिए और Axiom of Completeness इस बहाने हमने सीखी, और नेक्स्ट थ्योरम्स हम नेक्स्ट लेक्चर में कवर करते हैं। Thank you.